Hey good morning class, क्या हाल है आप सभी के? This is me और काजल चौधरी मैम। क्या हाल है आप सभी की? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत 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 ज़्यादा अच्छे होंगे। जल्दी से आ जाएं, जल्दी से जुड़ जाएं मेरे साथ गाइस। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारा क्वेश्चन आंसर्स। बिहार टेट वाले बच्चों की बहुत खास डिमांड थी कि मैम कुछ क्वेश्चंस बिहार टेट वाले भी ऐड कर लीजिएगा। तो आज आप लोगों की ctet और बिहार टेट दोनों की मिक्स क्लास है। तो आज जो क्वेश्चंस होने वाले हैं वो दोनों कंबाइंड क्वेश्चंस होने वाले हैं। जो बिहार टेट वाले स्टूडेंट्स हैं, बिहार सुपर टेट वाले स्टूडेंट्स हैं, ctet वाले स्टूडेंट्स हैं, D triple S B वाले स्टूडेंट्स हैं, चाहे आप किसी भी टीचिंग एग्जाम की तैयारी करो आप पढ़ सकते हो, लेकिन जो मेन फोकस रहेगा वो हमारा बिहार टेट पर रहने वाला है और हमारा ctet पर रहने वाला है। So guys, are you getting my point? Good morning, good morning. और सबसे पहले तो बताइए आप लोगों की ईद कैसी रही, है ना? ज्यादा बढ़िया सवाल तो यही है पूछने लायक कि आपकी ईद कैसी रही है। Who will tell me? Good morning, good morning सभी को, वेरी गुड मॉर्निंग। चलिए, सो पहला सवाल है आपके सामने, आप लोगों से बोला जा रहा है कि which glands in the human body maintains the body temperature. आपसे साफ साफ लफ्जों में बोला जा रहा है कि भाई हमारे बॉडी में ऐसी क्या चीज है जो आप लोगों का बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है। क्या करता है? बॉडी टेम्परेचर आप लोगों का मेंटेन करता है। पिट्यूटरी है, थायराइड है, हाइपोथैलेमस है, या आप लोगों का एड्रीनल है। इनमें से कौन सी ऐसी ग्लैंड है? प्लीज जल्दी से बताइए। मैं नेक्स्ट टाइम जरूर आऊंगी रूहान ईद में। Good morning, good morning. Good evening नहीं है, मॉर्निंग है यार, दिन निकले तो मैं पढ़ाने आ जाती हूँ। इसका सही आंसर है आप लोगों का हाइपोथैलेमस। इसका करेक्ट आंसर है मेरे प्यारे साथियों आप लोगों का हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस के बारे में, अच्छा साइड हो जाऊं, सही आंसर है आप लोगों का हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस के बारे में एक बात आप बहुत ही अच्छे से जान लीजिए कि भैया ये आपकी बॉडी के सारे के सारे फीलिंग्स को कंट्रोल करता है, इमोशनल सेंटर्स को कहा जाता है। आपके दिल में जितनी भी फीलिंग्स चल रही हो, आप किसी से प्यार करते हैं, किसी से नफरत करते हैं, किसी को देखकर खुश होते हो, किसी को देखकर बहुत गुस्सा आ जाता है, भूख लग रही है, प्यास लग रही है, बॉडी का जो टेम्परेचर है, जितनी भी आपकी जो चीजें हैं, इनका रेगुलेशन कौन करता है? इनका रेगुलेशन करता है आप लोगों का हाइपोथैलेमस। तो इसको हम हमारी बॉडी का इमोशनल सेंटर भी बोलकर चलते हैं। This is also known as emotional center, है ना? और फीलिंग सेंटर। दो चीजें आप लोग बहुत ही अच्छे से ध्यान रखिएगा कि या तो इमोशनल सेंटर होता है आप लोगों का, या आप लोगों का फीलिंग सेंटर होता है। ऑलराइट गाइस, तो ये चीज आप लोग बहुत ही अच्छे से ध्यान रखिएगा जितने भी स्टूडेंट्स हैं। हाँ, सारी फीलिंग्स, जैसे आपको किसी से डर लग रहा है तो भी हाइपोथैलेमस है, है ना, आ, प्रेम है, घृणा है, व्हाटएवर, सारी की सारी फीलिंग्स है, लव है, हेट है, हैप्पीनेस है, सैडनेस है, तो जितनी भी दुनिया में तमाम फीलिंग्स होती हैं सारी की सारी आपका कौन रेगुलेट करके चलता है, आप लोगों का हाइपोथैलेमस रेगुलेट करके चलता है। चले बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ, अगला सवाल देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आप लोगों का ये, देखिए आप सभी ने बैम्बो बहुत अच्छे से देखा होगा और आप लोगों को बैम्बो के बारे में पता भी होगा। Thanks dear मुझे बताने के लिए कि आज मैम स्टूडियो में लाइट थोड़ी सी कम है। बात बिल्कुल सच है, एक्चुअली लाइट बहुत कम थी, थोड़ी कम नहीं बहुत कम थी, तो मुझे ऐसा लगा कि लाइट थोड़ी सी बढ़ा देनी चाहिए। ठीक है, सो बढ़ते हैं जरा सा आगे की तरफ और हम आ, देख लेते हैं सवालों के जवाब हमारे क्या क्या कहने की कोशिश कर रहा है। चलिए बैम्बो के बारे में बात करते हैं। घास है, ट्री है, शर्ब है कि हर्ब है? देखने से तो पेड़ लग रहा है, तो मुझे उम्मीद है कि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स इसको पेड़ ही बताने वाले हैं, लेकिन फिर डांट खाने के चांसेस थोड़े से बढ़ जाएंगे आप लोगों के। अगर आप इसको पेड़ बताओगे तो डांट खाओगे, क्योंकि हाँ चलिए मैं साइड हट जाती हूँ सो that आप अच्छे से देख सकें। So this is not tree, देखने में पेड़ लग रहा है लेकिन पेड़ नहीं है, this is grass. तो आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा मॉडिफिकेशन ऑफ ग्रास इन, uh, मतलब इसका एग्जाम्पल होता है किस चीज का आप लोगों का, बैम्बो का। Alright guys, so this is all about the bamboo. चलिए बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ और देखते हैं और हिसाब किताब भैया दोस्तों जितने भी दोस्त हैं। सो it's a grass, shrub नहीं है मेरे भाई, घास है घास, शर्ब नहीं है ग्रास है। अभी मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि घास होती है, अभी भी कुछ बच्चे ट्री और शर्ब बता रहे हैं, नहीं घास इसका सही आंसर है, ग्रास, राइट। चले बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ। नेक्स्ट है आप लोगों का ये सवाल, आपसे बोला जा रहा है कि onion is a modified form of, जो आपका अनियन है वो आपका किस प्रकार का मॉडिफाइड फॉर्म होता है। Onion is a modification of, root है, स्टेम है, फ्रूट है, आप लोगों का लीव है। ये आप जितना भी इधर की तरफ देख पा रहे हो ये इसी से संबंधित कुछ चीजें हैं, जैसे कि आप लोग आलू देख पा रहे हो, मेरे ख्याल से गार्लिक भी है इसमें, लहसुन भी है, और बाकी तो सब जड़ी बूटियां हैं। आपकी जान पहचान की तो सिर्फ तीन ही चीजें हैं यहाँ पर, आलू, प्याज और लहसुन। क्या चीज होती है ये? और जिन जिन स्टूडेंट्स की आज पहली क्लास है, मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ दिल से।
ये स्टेम मॉडिफिकेशन होता है। ये क्या होता है आप लोगों का? स्टेम मॉडिफिकेशन होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है आप लोगों का स्टेम मॉडिफिकेशन। तो आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, फूड रिजर्वायर की तरह काम करता है जितना भी आपका फूड होता है, ठीक है, प्लांट्स में उनके स्टोरेज के लिए चीज़ें बनाई गई थी और वो चीज़ों में क्या था आप लोगों का? स्टेम था, रूट था, लीफ था। तो अगर कोई आपसे प्याज के बारे में बात करे, आपसे शुगर केन के बारे में बात करे, आपसे हल्दी के बारे में बात करे, आपसे आलू के बारे में बात करे, आप लोगों से बात कर ले किस चीज़ के बारे में, गार्लिक, लहसुन के बारे में, तो इन सारी की सारी चीज़ों के बारे में जब कभी भी आपसे बात होती है तो इसका सही आंसर क्या है मेरे प्यारे साथियों? That is modified stem. Correct answer क्या है आप लोगों का? Modified stem. Alright guys, <coughs> बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ। नेक्स्ट आप लोगों से बात की जा रही कि अगर हम थर्म का इस्तेमाल करते हैं, अगर हम किस चीज का इस्तेमाल करते हैं आप लोगों का, ताप का इस्तेमाल करते हैं, तो ताप से हमें क्या पता लगता है? तापमान है। Good morning, good morning. देखिए जिसकी पहली क्लास है, very very welcome to the class. बड़ा अच्छा लगा मुझे आपको देखकर। आप में से कितने स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कल नहीं आए थे? भाई कल संडे में दस बजे क्लास हुई थी आपकी, कौन कौन नहीं आया था आप में से? जरा बता दो, अभी डांट खाओगे फिर। जिसका फर्स्ट क्लास है, that's very good. Noorjahan, दो दो चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो बहुत कॉमन है, है ना, तो उसी में मेरे ख्याल से मैं नहीं आ, हिंदी और इंग्लिश में थोड़ा सा अंतर बता पाती। इसको हम हीट से कंपेयर करते हैं। हम इसको किस चीज़ से कंपेयर करेंगे? हम इसको हीट से कंपेयर करेंगे, ध्यान रखिएगा। टेम्परेचर, तापमान, ऊष्मा, है ना, हीट, हीट से हम इसको कंपेयर करके चलते हैं। आप में से कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो मुझे पावर, लाइट और डिस्टेंस के बारे में बताएंगे? आपने अगर बहुत अच्छे से देखा होगा क्लास जो 9:45 पे चल रही है, तो मेरे ख्याल से मैंने पावर, लाइट और डिस्टेंस, लाइट तो अभी एक्सप्लेन नहीं करा है मैंने प्रॉपर तरीके से, लेकिन मैंने पावर और डिस्टेंस तो काफ़ी अच्छे तरीके से आप लोगों को एक्सप्लेन कर रखा है, जहां तक मुझे ऐसा लगता है। पावर है, लाइट है और आप लोगों का डिस्टेंस है। तो डिस्टेंस क्या होता है आप लोगों का? टोटल पाथ कवर, आप जितना भी चल रहे हो, है ना, संपूर्ण पथ, आप कितना भी चल रहे हो। फॉर एन एग्जाम्पल मैंने यहाँ से चलना स्टार्ट करा, मैं यहाँ पर गई, यहाँ पर गई, यहाँ पर गई, यहाँ पर गई, यहाँ पर, ऐसे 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 करके मैं जितना मर्जी घूम जाऊं, अगर मैंने एक कदम भी रखा है तो वो भी आपके डिस्टेंस में काउंट होगा, ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। अगर एक कदम भी मैं रख रही हूँ तो that comes under the category of distance. जी बहुत बढ़िया। <clears throat> Power, आप में से कितने स्टूडेंट्स मुझे पावर वाट के बारे में नहीं पूछ रही हूँ, I am not asking about कि इसकी एसआई यूनिट क्या है। अगर आपसे कोई बोले कि भाई आपको पावर को डिफाइन करना है तो कैसे डिफाइन करोगे, पावर होता क्या है? साथ ही में लाइट तो आपको पता है, it's normal light को तो लाइट के बारे में अगर पूछने के लिए आएगा तो स्पीड ऑफ लाइट पूछ लेगा, ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा तो कुछ ना पूछेगा।
दूरी। आप लोगों से यहाँ पर बात की जा रही है किस चीज के बारे में? स्टेनलेस स्टील के बारे में बात करी जा रही है आप लोगों से। स्टील कैसे मिलकर बनती है? देखिए, जब कभी भी आप लोगों से स्टील के बारे में बात की जाए तो this is very much important question actually, क्योंकि कई दफा आप लोगों का पूछा गया है। स्टील आप देख पा रहे हो मेरे साइड में। Good morning, good morning, good morning. मेरी क्लास का टाइम सुबह नौ बजे ही होता है, हमेशा से नौ बजे ही हुआ है और आज भी नौ बजे ही है। देखिए, मैंने आपको बताया कि नोटिफिकेशन कभी-कभी नहीं भी आ पाती है तो आप खुद आ जाया करो क्लास में। मेरी क्लास हमेशा नौ बजे स्टार्ट होती है, nine o'clock at any cost. ऐसा कभी भी नहीं होगा कि मेरी क्लास का ऊपर नीचे टाइम वाइम हो रहा है, नहीं, हमेशा नौ का मतलब नौ। एग्जैक्टली। पावर का मतलब था रेट ऑफ डूइंग वर्क, आप कितनी तेजी से काम को कर रहे हो तो वो आपकी कार्य क्षमता कहलाती है, पावर कहलाती है, शक्ति कहलाती है। हम्म, आपसे कभी भी स्टेनलेस स्टील के बारे में बात कर ली जाए, गो विद द कार्बन, क्योंकि वही कार्बन है जो आपकी स्टेनलेस स्टील में हार्डनेस प्रदान करता है। कार्बन है आपका, क्रोमियम है, दो चीजें आप लोगों को बहुत अच्छे से ध्यान रखनी, कार्बन है आप लोगों का, क्रोमियम है, आयरन भी डल जाता है। तो ये तीन बेसिक चीजें हैं, कार्बन, क्रोमियम, आयरन। आयरन नहीं, आयरन, आयरन। ऐसे एक बार मैं पेड बैच पढ़ा रही थी, वहां पर एक बच्चे का नाम था आर्यन, और <laughs> उससे पहले मैं ब्लड चैप्टर पढ़ा रही थी, तो मैंने उसमें आयरन का इतना इस्तेमाल करा कि नेक्स्ट क्लास में मैं उस बच्चे को आयरन ही बोल रही थी, जबकि वो मुझे इतनी बार कह चुका था मैम मेरा नाम आयरन नहीं है आर्यन है। तो कभी-कभी स्लिप ऑफ टंग इतना ज़्यादा हो जाता है कि समझ नहीं आता कि इसको क्या बुलाना है। ऐसा हो जाता है मेरे साथ अक्सर, <laughs> किसी का कुछ भी नाम बुला देती हूँ मैं। हाँ, हुआ है ऐसा। हम्म, आपसे बोला जा रहा है कि बनाना का कौन सा पार्ट खाते हो। देखिए, ये बिहार टेट वाले जरा ध्यान से सुन लो भाई, बिहार टेट सुन लो। बिहार में फ-, पेड़ पौधे, फल, आपका पेड़ पत्ते, जितनी भी टहनी टूहनी, यहाँ से सवाल पूछे जाने की पूरी संभावना रहती है। यूपी का थोड़ा सा अलग है, मैं स्टेट के बीच डिवीजन नहीं कर रही हूँ, मैं अकॉर्डिंग टू प्रीवियस ईयर्स देख रही हूँ कि पीपीएससी का मैंने जब पेपर एक बार रिव्यू करा था तो पेड़ों में से काफ़ी सारे सवाल पूछने के लिए आए थे। लेकिन अगर आप यूपी टेट, सुपर टेट और ctet कंपेयर करते तो पे-, मतलब पेड़ पौधे थोड़ा सा अलग कर देते हैं, थोड़ा कम सवाल पूछते हैं। लेकिन जितने भी बिहार टेट वाले स्टूडेंट्स हैं तो प्लीज़ आप इनको याद करिएगा।
चलिए इसका सही आंसर है, आप क्या खाते हो? आप उसका एंडोकार्प खाते हो, अंदर वाला हिस्सा खाते हो। मीजोकार्प बीच वाला हिस्सा होता है, ये बाहर वाला हिस्सा होता है, ये आपका अंदर वाला हिस्सा होता है। तो मेरे ख्याल से आप केला छील कर खाते हो, छिलके सहित तो नहीं खाते ना, तो क्योंकि आप छील कर खा रहे हो यानी आप अंदर का पार्ट खा रहे हो, तो that goes with the endocarp, ठीक है। तो आप उसका क्या खा रहे हो? तो आप उसका एंडोकार्प खा रहे हो। निधि, बिहार में इस बार सुपर टेट होने की संभावना है हर हालत में। बहुत टाइम से बिहार टेट हुआ नहीं है, मैं बिहार सुपर टेट की बात कर रही हूँ यहाँ पर। इस बार फुल संभावना है कि जो भी बिहार में जो शिक्षा प्रणाली है या जो भी चयन प्रक्रिया रहेगी उसमें वो यूपी की तरह सुपर टेट करवाएंगे, तो इसलिए मैं शॉर्ट फॉर्म में उसको बी टेट बोल रही हूँ। जैसे यूपी में सुपर टेट को हम स्टेट टेट बोलकर चलते हैं, एस टेट बोल देते हैं, तो हम यहाँ पर बी टेट बोल देते हैं फॉर बिहार। <clears throat> हाँ, आज 9:45 की क्लास है जी, बिल्कुल करवा देंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट आप लोगों से बात की जा रही है निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है। आप लोगों से बात की जा रही है which of the following is an example of physical change. तो आज मैं आपको फिजिकल और केमिकल चेंज ही पढ़ाने वाली हूँ 9:45 के सेशन में। तो आपको ये पता होना चाहिए कि महज दोनों में अंतर क्या है। एक बहुत छोटा सा अंतर होता है। फॉर एन एग्जाम्पल, जैसे मान लो आप सुबह की चाय बना रहे हो, चाय एक्स्ट्रा बन चुकी है, <clears throat> तो क्या आप उस चाय में से दूध अलग कर सकते हैं, चीनी अलग कर सकते हैं, पानी अलग कर सकते हैं? ऐसा संभव है क्या? दूसरी तरफ आपके पास बहुत सारा पानी है, आपके पास एक्स्ट्रा पानी है, तो आप उसको बर्फ में कन्वर्ट कर रहे हो। बर्फ ज्यादा बन गई तो बर्फ से पानी, पानी से बर्फ, आप ये प्रोसेस भी कर रहे हो। तो जो आपकी पहली वाली प्रोसेस है, चाय वाली प्रोसेस है, जहां पर आप ओरिजिनल कंपोनेंट्स को वापस नहीं ला सकते, वो आपका केमिकल चेंज है। फिजिकल चेंज वो होता है जो आप एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म, दूसरी से तीसरी फॉर्म सब कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं ला सकते। एग्जैक्टली। लकड़ी अगर एक बार जल जाएगी तो क्या वो वापस ओरिजिनल फॉर्म में आती है? नहीं आती। कुछ भी हो जाए, किसी भी कीमत पे वो वापस नहीं आएगी। आप लोगों से बोला जा रहा है अंडा उबाल लो तो वापस से कच्चा नहीं बन सकता। टर्निश ऑफ सिल्वर, सिल्वर अगर एक बार टर्न हो गई तो भले आप आर्टिफिशियली उसको चमकवा लो, लेकिन उसमें वो पहले वाली बात नहीं आती। सही आंसर है बॉइलिंग ऑफ वाटर। <clears throat> इसका सही आंसर है आप लोगों का boiling, boiling of water. Boiling बोल रही हूं मैं, बॉइलिंग ऑफ वाटर होता है। डन। चले बढ़ते हैं गाइस थोड़ा सा आगे की तरफ। This is the question. So this is all about the chemical and physical change. ये मैं आपको बाद में बताऊंगी। आज 9:45 की सेशन में मुझे यही समझाना है। नेक्स्ट आप लोगों से बात की जा रही है an instrument used to measure humidity. आप में से कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो आर्द्रता जानते हैं कि भैया क्या होती है आर्द्रता?
अरुणेश <coughs> हाँ, बिहार में बीपीएससी के थ्रू सिलेक्शन होगा आपका टीचिंग का, पर उसका जो पैटर्न है हम ऐसा मानकर चल रहे हैं कि जैसा सुपर टेट का होता है कुछ उसी टाइप का होगा। देखिए हाँ, बीपीएससी तो रेगुलेटिंग बॉडी है, जैसे हमारा ctet सीबीएसई वाले करवाते हैं। ऐसा कुछ भारी भयानक पेपर नहीं आएगा जिसे कोई अटेम्प्ट ना कर सके। इतना तो एग्जामिनर को भी पता है कि भैया ज़्यादा भारी सवाल पूछ लिए तो किसी का भी सिलेक्शन ना हो पाएगा। इसका करेक्ट आंसर है आप लोगों का हाइग्रोमीटर। इसका बहुत करेक्ट आंसर है that is your hygrometer. B option would be the right one. आप में से कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो मुझे एनीमोमीटर और थर्मोमीटर का फंक्शन बता सकते हैं? आप में से कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो एनीमोमीटर और थर्मोमीटर का मुझे थोड़ा सा डिफरेंस समझाएंगे कि, कि एनीमोमीटर क्या होता है, थर्मोमीटर क्या होता है? एग्जैक्टली एग्जैक्टली. रोहित ने बिल्कुल सही एक्सप्लेन करा है कि ma'am presence of water vapours in atmosphere, correct. आपके वातावरण में जब आप देख लेते हैं किस चीज के बारे में, वाटर वेपर्स देख लेते हैं, तो that's comes under the humidity category. हाँ, हाइग्रोमीटर सही आंसर है। एनीमोमीटर आप हवा का रुख बताते हो, कितनी तेजी से हवा चल रही है, आंधी आई है, तूफान आया है, वो बात अलग है। लेकिन जो नॉर्मल बहुत तेज स्पीड से आपकी जो अ, हवा चलती है या जो कह लो गर्मियों में लू चलेगी, तो हम एनीमोमीटर से माप कर चलते हैं, राइट। भाई खबरदार जो मुझे किसी बच्चे ने यहाँ पर अगर ब्लड बताया है तो बहुत मारूंगी मैं पकड़ के सबको। थर्मोमीटर से ब्लड नापोगे? थोड़ी बहुत भी डर शर्म नहीं रही है क्या थोड़े बहुत भी अंदर तुम्हारे? इसके अंदर आप एयर को मेजर करते हो, थर्मोमीटर से बॉडी का टेम्परेचर, मेरे भगवान टेम्परेचर होता है। ब्लड क्यों बता रहे हो? ब्लड का तो हिमेटोमीटर अलग से आता है भाई। ब्लड हर चीज से थोड़ी चेक कर लिया जाता है कि आ जाओ थर्मोमीटर में तुम्हारा ब्लड देख ले। मुझे कभी कभी ना खौफ आता है तुम लोगों के आंसर्स देकर, कुछ भी मत बताओ यार। चले बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ। नेक्स्ट मैं आप लोगों से बात करने वाली हूँ a species of plant which can grow in dry conditions which little और नो वाटर। हाँ भाई, इसके बारे में बता दो, वेरी मच इंपॉर्टेंट। हाँ जी, जीरोफाइट, हेलोफाइट, लिथोफाइट और हाइड्रोफाइट। ऐसे बताने जो आपकी ड्राई कंडीशन में भी उग जाए। जैसे आपका बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है कैक्टस, एलोवेरा। एलोवेरा तो सभी ने देखा होगा मेरे ख्याल से, एलोवेरा तो बहुत कॉमन सी प्लांट है, हर किसी के घर भी होगा। इसका सही आंसर है आप लोगों का जीरोफिटिक प्लांट्स। वो ऐसे पौधे जिनके अंदर पानी की फालतू आवश्यकता नहीं पड़ती है, तो उनको हम क्या बोलते हैं? उनको हम जेरोफिटिक बोलकर चलते हैं। उनको हम क्या बोलकर चलते हैं? उनको हम जेरोफिटिक प्लांट्स बोलकर चलते हैं।
Is that okay? यहाँ पर कोई दिक्कत, समस्या, परेशानी, कुछ पूछना है, कुछ बताना है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, बता सकते हैं। हेलोफाइट्स आपका वहां पर होते हैं जहां पर आपका सॉल्टी कंडीशन होता है। लिथोफाइट्स आप लोगों के नॉर्मल्स होते हैं। हाइड्रोफाइट्स आप लोगों के पानी वाले पौधे होते हैं। मैं अभी भी बोल रही हूँ, जिन जिनको बीपीएससी में अपीयर होना है पौधों पे खास तौर पर ध्यान करके चलेंगे, क्योंकि हम यूपी वाले, हम सेंट्रल वाले, हम ये मानते हैं कि जानवरों जानवरों में हो जाएगा। बहुत बहुत रेयर होता है कि एक दो सवाल पेड़ पौधों से पूछ ले, लेकिन बिहार वालों पे मुझे पूरा भरोसा है कि पेड़ों पे क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। तो पेड़ वाले जितने भी क्वेश्चंस हैं आपको बढ़िया से करके चलने हैं। और आप में से जितने स्टूडेंट्स हैं जो क्लास में आज पहली दफा आए, फटाफट से एक बार चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। राइट साइड हो जाऊं, लो भाई क्वेश्चन पढ़ लो आराम से। ओके, उत्तराखंड में तो प्लस प्लस चलेगा यार। <clears throat> ठीक है, मेरे ख्याल से आप क्वेश्चन पढ़ने का काफी टाइम दे दिया है मैंने। तो these are the xerophytic plant. Xero का मतलब होता है आप लोगों का ड्राई, फाइट का मतलब होता है आप लोगों का प्लांट। ये कहाँ रहते हैं? आप लोगों के डेजर्ट में रहते हैं। <clears throat> बहुत कम वर्षा है ना, और प्रॉब्लम फेस क्या करते हैं? एक्सट्रीम ड्राइनेस, सूखा, कम वर्षा। <coughs> ये बात ध्यान रखिएगा। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को अगेव के बारे में पता होना चाहिए, यूफोर्बिया के बारे में पता होना चाहिए आप लोगों को। यहाँ पर आप कैक्टस भी लिख सकते हैं, यहाँ पर आप एलोवेरा भी लिख सकते हैं। तो ये कुछ पांच छह प्लांट्स हैं जिनकी शक्ल और जिनके नाम, प्लीज स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैं साइड हट जाती हूँ सो that आप कुछ कर सके पेपर में। अरे हाँ हाँ हाँ, संडे वाली क्लास की पीडीएफ भी देनी है मेरे को। तो क्या हम आगे की तरफ बढ़ सकते हैं? गौरी आप मुझे बाद में मैसेज कर लीजिएगा, क्योंकि अभी मैं पढ़ रही, सॉरी पढ़ा रही हूँ तो थोड़ा डिस्टर्ब होगा, सॉरी फॉर that. आप मुझे बाद में मैसेज कीजिएगा। नेक्स्ट आप लोगों से बात की जा रही है किस चीज के बारे में, air coolers are more suitable for. आपके जो एयर कूलर होते हैं वो ज्यादा सूटेबल होते हैं किन चीजों के लिए? हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट के लिए, हॉट और ड्राई क्लाइमेट के लिए, कोल्ड सॉरी कूल और humid climate, cool and dry climate. What the reason behind that? चलो भाई बताओ।
Amrita, please tell me the answer right now. So इसका जो सही आंसर है वो है आपका हॉट एंड ड्राई क्लाइमेट। जाहिर सी बात है सर्दियों में तो कूलर नहीं चला के रखोगे ना, <laughs> गर्मियों में ही चलाओगे। ऐसा तो नहीं होता है जुलाई में तो कूलर चल नहीं रहा है आपका, दिसंबर में चल रहा है, नो। तो आपको यहाँ पर देखिए दो कंडीशन है, ये कूल वाला तो नहीं होना था, इतना तो दिमाग सभी के अंदर है। ह्यूमिड क्लाइमेट में क्या होता है, कभी-कभी आर्द्रता होती है, मतलब जैसे बारिश के बाद का जो अचानक से मौसम आता है जिसमें थोड़ी उमस होती है ना, आम, आम भाषा में उमस का इस्तेमाल कर देते हैं, उस कंडीशन में भी कूलर नहीं चलेगा जितना अच्छा आपका हॉट एंड ड्राई क्लाइमेट में चलेगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is your B option. चले बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ। नेक्स्ट है, आप लोगों से बोला जा रहा है कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जिसे हम एच सी एल बोलकर चलते हैं, इस पे थोड़ी सी लंबी चर्चा करूंगी मैं, पहले आप इसका दूसरा नाम बता दो। एच सी एल देख लूंगी मैसेज में, सभी के मैसेजेस देख लूंगी, अभी मुझे थोड़ा सा टाइम कम मिल पा रहा है। इसका करेक्ट आंसर है म्यूरेटिक एसिड बोला जाता है। <clears throat> कौन सा एसिड बोला जाता है आप लोगों को? म्यूरेटिक। देखिए नाइट्रिक एसिड HNO3 होता है, यूरिक एसिड आप लोगों का दूसरा होता है, पिक्रिक एसिड आप लोगों का चेन्स में होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है म्यूरेटिक एसिड। अरे भैया पहला ऑप्शन है इसका, तीनों कट कर दिए तो पहला ही बचा ना। चलिए HCl के बारे में थोड़ी सी प्यारी सी बातें कर लेते हैं। HCl आप लोग हमेशा ध्यान रखना, स्टोमक में प्रोड्यूस होगा, स्टोमक में सेल्स होते हैं ऑक्सिंटिक सेल, ठीक है, कहाँ पर होता है आप लोगों का? अमाशय में। HCl, इसके दो काम होते हैं, एक तो ये किल करता है बैक्टीरिया को जो आपके खाने में प्रेजेंट होते हैं, और ये एक्टिव करता है एंजाइम को, और ये क्या करता है आप लोगों का एंजाइम को एक्टिव करता है जो आपके प्रोटीन डाइजेशन में मदद करती है। बहुत अच्छे से हमको मालूम है कि हम बाहर से कुछ भी खा लें, बैक्टीरियाज तो आएंगे ही आएंगे, तो उस बैक्टीरिया से लड़ने का उपाय है सिर्फ HCl के पास। ये HCl आप लोगों का प्रोड्यूस हो रहा है ऑक्सिंटिक सेल के द्वारा। ये ऑक्सिंटिक सेल कहाँ पर है? स्टमक में है बेसिकली। तो इसके दो मेन कार्य हैं, एक तो खाने में जो बैक्टीरिया प्रेजेंट है उसको किल करेगा, दूसरी सबसे बड़ी बात है प्रोटीन डाइजेशन की जो एंजाइम्स होती हैं उनको एक्टिव करता है सो that protein का डाइजेशन हो सके।
सो that क्या हो सके, आप लोगों का प्रोटीन डाइजेशन हो सके। प्लीज आप ये सारी की सारी चीजें बढ़िया से ध्यान में रखेंगे और अच्छे से पढ़कर चलेंगे। भाई जिसको पढ़ना है पढ़ लो, ctet जब भी होगा आपको तो पता लग जाएगा ना। अभी तो अप्रैल चल रहा है, मई है, जून है, जुलाई है, क्यों परेशान होते हैं? Everything will be cover soon. MP TET के लिए लास्ट मोमेंट स्टेप दे दूं सोनाली जी, मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगी कि एक एक बार एनसीईआरटी हो जाए सारी की सारी, जितनी भी आपके वीक पॉइंट्स है केवल उन्हीं पर ध्यान देना। जो नहीं आता उसको बिल्कुल मत पढ़ना, क्योंकि अब तक नहीं आया तो अब क्या आएगा। मेरा तो यही मानना है, मतलब मैं अगर किसी चीज़ की तैयारी करती हूँ तो मैं क्या करती हूँ, जो मुझे बेस्ट आता है वो मैं नहीं पढ़ती, क्योंकि वो तो मुझे आता है। जिसमें मुझे थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी रहता है मैं सिर्फ वही पढ़कर जाती हूँ, कुछ नया मैं कभी भी नहीं पढ़ती एग्जाम के पास, क्योंकि अब तक नहीं सीखा है तो एकदम दो दिन पहले तो कैसे ही आ सकता है, पॉसिबिलिटी नहीं है। चलिए बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ। Next, this is all over the cell. तो ये आप लोगों की बॉडी के ऑक्सिंटिक सेल्स होते हैं जहां पर आप लोगों का एचसीएल प्रोडक्शन होकर चलता है। दूसरी सबसे बड़ी बात है आप लोगों का गॉल ब्लेडर, ये आप लोगों का पूरा पूरा स्टमक होता है। This is cardiac, this is fundic, this is pyloric. Cardiac आपका सबसे ऊपर वाला हिस्सा, फंडस आपका बड़ा वाला हिस्सा, एंड में आप लोगों का पाइलोरिक है जहां से आप लोगों का गॉल ब्लेडर बैक साइड से अटैच होता है। ये मत समझना कि गॉल ब्लेडर इसी के साथ अटैच्ड है, थोड़ा बैक साइड से थ्री डी डायग्राम बना नहीं पाए ये बेचारे, तो आपको ऐसे समझाने की कोशिश करी जा रही है। बीच में आप लोगों का ऑक्सिंटिक सेल होते हैं। ऑक्सिंटिक सेल को थोड़ा सा जूम आउट करके देखोगे तो कुछ ऐसा सा स्ट्रक्चर बना हुआ आएगा। Are you getting the same point और नॉट? ठीक है। <clears throat> मेरा यहाँ पर सवाल है आप लोगों से कि मैंने तो ऐसा सुना था कि एचसीएल बहुत भयानक एसिड होता है, अगर किसी के हाथ वाथ पर गिर गया तो जलने की पूरी पूरी संभावना रहती है, लेकिन हमारे तो पेट में ही बन रहा है, तो हमारे पेट अब तक फट जाना चाहिए था, उसमें होल्स होना, हो जाने चाहिए थे, क्यों नहीं हो रहा है? क्या हमारी बॉडी में कुछ ऐसा प्रेजेंट है जो एचसीएल से हमारी रक्षा कर सकता है? सवाल ये है। क्या कुछ ऐसा आपकी जान पहचान की चीज हो? हाँ, एनसीईआरटी पढ़ लो एक बार यार, बहुत है, मोर देन इनफ है। म्यूकस हेल्प करता है, वेरी गुड। चलो यार आज तो तुम पढ़ पढ़ा कर आए हो, बढ़िया लग रहा है आज तो तुम्हें पढ़ाना भी।
तो आप ये देखना, ये आपके पूरे के पूरे स्टमक के ऊपर लाइनिंग होती है, जिसे हम क्या कहते हैं, म्यूकस की लाइनिंग, या हम बोलते हैं श्लेष्म की परत। ये क्या करता है, हमें प्रोटेक्ट करता है HCl के बुरे प्रभाव से, प्रोटेक्ट अस फ्रॉम HCl। किसे प्रोटेक्ट करता है आप लोगों का, HCl के बुरे प्रभाव से ये आपको हटाता है। गाइस दो चीजें याद रखनी, HCl oxyntic cell के द्वारा बनता है, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों की थोड़ी कंबाइंड क्लास है, ctet पढ़ा रही होती तो बिल्कुल ना बताती, लेकिन क्योंकि बिहार वाले स्टूडेंट्स भी यहाँ पर हैं तो ध्यान रखिएगा भाई कि oxyntic cell made by stomach and these helps in the production of HCl। Next सवाल, HCl किस चीज में मदद कर रहा है? बैक्टीरिया को किल कर रहा है, प्रोटीन डाइजेशन में मदद कर रहा है। थर्ड पार्ट इज दैट आपसे बोला जा रहा है कि भाई आपको HCl से कौन बचाएगा, तो म्यूकस बचाएगा भाई, और कोई नहीं बचा सकता, ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, आज मैम ने किसी को नहीं डांटा है, डांट खाने का मन है तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं बिल्कुल डांट दूंगी आपको। Next next next, high level of uric acid in the blood cause what? अगर बहुत ज्यादा हाई लेवल होता है यूरिक एसिड का ब्लड में तो क्या, कौन सी बीमारी हो जाती है? हाँ देखिए, अगर आपका पंजाब स्टेट है तो भी पढ़ लो, मैं आपको हमेशा बोलती आई हूँ कि साइंस के क्वेश्चन कॉमन होते हैं, कहीं ना कहीं दिख ही जाएंगे आपको। Who will tell me? Arthritis, rheumatism, asthma, gout. आपको याद होगा यूरिक एसिड एक्यूमुलेशन मैंने आप लोगों को बताया था, अगर किसी को याद है थोड़ा बहुत भी। डांट खाने वाले काम मत करो, यूरिक एसिड है, यूरिया नहीं है, ध्यान से देख लो, यूरिक एसिड है। गाइस डैम गॉड, अस्थमा सुना है कभी किसी को कि यूरिक एसिड हो गया है तो अस्थमा? नालायक स्टूडेंट्स, दो चार बच्चों पे तो मुझे बहुत ही गुस्सा आता है, मैं सच बताऊं। आप देखो जरा, क्या है बीमारी का नाम, क्या है बीमारी का नाम? अस्थमा मत बोल देना, देखो बहुत गुस्सा आ जाएगा मुझे। अस्थमा रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर है, घुटनों की बीमारी नहीं है। मुझे एक बात बताओ, अस्थमा आपके फेफड़ों को खराब करता है, लंग्स को खराब करता है, घुटने तो सही रहते हैं ना उसमें। आपसे बोल रहा है कि घुटने कहाँ खराब हो रहे भाई?
इसका देखो यूरिक एसिड यहाँ पर आप लोगों का क्रिस्टल्स जमा हुए हुए हैं। यहाँ पर आपकी कौन सी बीमारी आप लोगों की गॉट है। अब back to the question, question की तरफ जाते हैं हम एक बार जरूर, हर हालत में जाएंगे। आपसे यहाँ पर बात की जा रही है किस चीज के बारे में, आर्थराइटिस है और गॉट है। तो आप लोग हमेशा ध्यान रखना, आप गाउट जरूर लगा कर आएंगे, आर्थराइटिस नहीं लगाएंगे क्योंकि इन्फ्लेमेशन नहीं है। अगर आर्थराइटिस के पास इन्फ्लेमेशन वर्ड यूज होता तो आप ये और ये इन दोनों में से कोई सा भी एक लगाते आपका आंसर बिल्कुल ठीक हो जाता। पर आप यहाँ पर गाउट लगाएंगे क्योंकि आर्थराइटिस नॉर्मल है, इन्फ्लेमेशन नहीं है। जब आर्थराइटिस नॉर्मल होता है तो that is only घुटनों में दर्द, लेकिन जब गाउट में बदल जाता है तो it means uric acid हद से ज्यादा एक्यूमुलेट हो चुका है वहां पर। चले बढ़ जाएं थोड़ा सा आगे की तरफ। Next is this one. आपसे बोला जा रहा है रक्त की साफ सफाई कौन करता है, ब्लड is cleaned bye. तो this is the question जिसपे डांट खाने के फुल चांसेस होंगे आप लोगों के, मुझे पूरा भरोसा है। बट ए और बी ऑप्शन सेम है। हिंदी में थोड़ा सा टाइपिंग का अंतर है, इंग्लिश में वो अलग अलग प्रकार की दिक्कत होती है। इंग्लिश देख लो भाई, तभी मैं बोलती हूँ कि हिंदी में जो आप मेरे से थोड़ा प्लस माइनस करवाते हो उसमें हमेशा कोई ना कोई मिस्टेक रहती ही है। Blood is cleaned by lungs है, लीवर है, हार्ट है, किडनी है। देखो कुछ महान बच्चे लंग्स भी बता रहे हैं, तो किडनी की क्या जरूरत है, निकाल क्यों नहीं देते किडनी अपनी बॉडी से? जब किडनी कुछ करती ही नहीं है, बेकार में आपकी बॉडी का वजन बढ़ा रही है किडनी, कुछ करना थोड़ी होता है किडनी को, निकाल दो किडनी को बाहर बॉडी से, आईफोन खरीद लो। सही आंसर इसका किडनी। ब्लड प्यूरिफिकेशन का काम मेरे भाई किडनी ही करती है जनरली, फेफड़े भी करेंगे, बाद में करेंगे। सबसे ज्यादा कौन करेगा आप लोगों का? किडनी करेगी, ध्यान रखिएगा। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आप लोगों का किडनी। प्यूरिफिकेशन वर्ड जहां पर भी आएगा, क्लीन आ जाए, प्यूरिफिकेशन आ जाए, you will go with the kidney. इसी का काम है भाई, और किसी का काम नहीं है ये, इसी का काम है। ठीक है guys, so this is all about the class for today. आप लोग एक बात और अच्छे से ध्यान रख लो भाई किडनी का, क्योंकि जिक्र हमने कर ही दिया है। This is all about the kidney. और यहाँ पर किडनी के जस्ट ऊपर एक यहाँ पर ग्लैंड प्रेजेंट होती है, जिसको हम क्या बोलकर चलते हैं, जिसको हम एड्रीनल बोलते हैं। जिसको हम क्या बोलकर चलते हैं आप लोगों का एड्रीनल बोलते हैं, हिंदी में बोले तो अधिवृक्क।
सो बेसिकली आपका किडनी में अंदर की तरफ आप लोगों का नेफ्रॉन प्रेजेंट होगा। क्या प्रेजेंट होगा आप लोगों का? नेफ्रॉन। और ये नेफ्रॉन मदद करता है किस चीज में आप लोगों का? यूरिन फॉर्मेशन में। ध्यान रखिएगा। एड्रिनल ग्लैंड किस चीज में मदद करेगा? हार्मोन रिलीज करता है जिसे हम थ्री एफ हार्मोन कहते हैं, जो आपका फियर, फाइट और फ्लाइट के दौरान रिलीज होता है। जो फियर, फाइट और फ्लाइट के दौरान रिलीज होता है, आप ये चीज बढ़िया से ध्यान में रखेंगे। ऑलराइट, सो मेरे ख्याल से यहाँ पर किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। आप में से जितने स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिसको भाई ये नहीं पता है कि आप प्लेलिस्ट तक कैसे पहुंचेंगे, तो प्लेलिस्ट का ऑप्शन तो आ जाएगा। मेरी किडनी नहीं है, ये सबकी ऐसी ही होती है। <laughs> तुम्हें और कुछ नहीं मिलता तो तुम मेरी मजाक बनाना स्टार्ट कर देते हो। चलिए बढ़ते हैं वापस से, यहाँ पर आइएगा, यूट्यूब पर जाइएगा, सॉरी यूट्यूब पे मैं जाती हूँ, आप तो यूट्यूब पर ही हैं ऑलरेडी। यहाँ पर हम सर्च करेंगे हमारा teachers adda, और सबसे फर्स्ट नंबर पे आपको मैं ही नजर आऊंगी, क्योंकि सुबह की शुरुआत तो मैं ही करती हूँ अपनी साइंस क्लास के साथ, है ना। सुबह सुबह आपको वैज्ञानिक बना देती हूँ मैं। सो गाइस, अभी तो प्लेलिस्ट देखने के लिए आपके पास ऑप्शन यहाँ पर है, प्लेलिस्ट बड़े बड़े अक्षरों में प्लेलिस्ट लिखा हुआ है। आप कमेंट बॉक्स में शो मोर पर जाइए, प्लेलिस्ट आपको वहीं से दिख जाएगी। इसके अलावा अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो आपको सबसे पहले एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। आप यहाँ पर क्लिक करिएगा और जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको ये पूरा का पूरा देखने के लिए आएगा, है ना। यहाँ पर साइन अप और लॉगिन का ऑप्शन आता है। यहाँ पर किस चीज़ का ऑप्शन आता है? साइड में साइन अप और लॉगिन का ऑप्शन आता है। जब आप यहाँ पर पहुंच जाएंगे तो देखिए इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बड़े सारे फायदे हैं, जैसे कि पीडीएफ मिल जाएंगी, नोट्स मिल जाएंगी, ई बुक्स मिल जाएंगी, बहुत सारे प्रैक्टिस सेशंस होते हैं जो बिल्कुल मुफ्त होते हैं, वो तभी मिलते हैं जब आप यहाँ पे रजिस्टर करवाते हो। तो यहाँ पर जाकर रजिस्टर करवाइए, साथ ही में आपको पाँच हज़ार सिक्के भी मिलने वाले हैं जो डायरेक्टली आपको कोर्स में एनरोलमेंट करवाएंगे। आप बैंकिंग सॉरी टीचिंग पर जाइएगा, टीचिंग में आप यहाँ पर ctet पर जाइएगा और बहुत सारे स्टूडेंट्स को मैथ्स और साइंस चाहिए होता है ctet में। आप बाय नाउ पे क्लिक करिए, आपका यहाँ पर कूपन कोड रहता है वाई पाँच सौ अट्ठारह। देखो वाई पाँच सौ अट्ठारह, तो वाई पाँच सौ अठारह अप्लाई करने के बाद ही आप लोगों का अट्ठारह सौ रुपये का हो जाएगा, जिसकी वैलिडिटी पूरे पूरे छः महीने रहेगी। जिसकी वैलिडिटी क्या रहेगी? पूरे पूरे छः महीने रहेगी। So guys thank you so much, have a nice day, bye, take care. Class कैसी लगी है एक बार कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। अभी जस्ट दो मिनट बाद मैं आपकी दूसरी क्लास स्टार्ट कर रही हूँ, तो वहां पर मिल जाइएगा। Bye bye, thank you so much, नमस्ते, नमस्कार।